पंजाब में कॉंग्रिसी किच-किच थमने का नाम नहीं ले रही है अब सुनी जाखड और नवजोट सिंग सिध्धू एक बार फिर आमने सामने आ गए हैं असल में सिएम कैंडिडेट बनने के लिए बेताब नवजोट सिंग सिध्धू ने आला कमान के फैसले से अलग हटकर पार्टी से सिएम का चेहरा घुशित किये जाने की मांग कर दी इसके बाद विवाद तो होना ही था सिध्धू के इस मांग के बाद सुनिल जाखड ने दो टूक शब्दों में करारा पलटवार किया नवजोट सिंग सिध्धू ने मांग की थी कि विधान सभा चुनाव से पहले पार्टी को अपने मुख्यमंत्री चेहरे का ऐलान करना चाहिए इसके विपरीद कौंगर्स की प्रचार कमिटी के चेहरмен सुनिल जाखड ने इससे साफ इनकार किया प्रदेश कॉंग्रिस के पूर्व प्रधान सुनील जाखर ने कहा कि 2017 विधान सभा चुनाव को छोड़ कर कॉंग्रिस कभी भी सीएम चेहरे के साथ चुनाव में नहीं उत्री उन्होंने कहा कि 2017 का चुनाव एक अपवाद था अब ये जाहिर था कि कैप्टन अमरिंदर सिंग ही मुख्यमंतरी पत के उम्मीदवार है सिद्धु ने कहा कि बारात से पहले दूले का एलान होना चाहिए कॉंग्रेस के लिए भी जरूरी है कि मुख्यमंतरी चेहरे का एलान करके ही पार्टी विधन सभ़ चुनाव में उत्रे सिद्धु ने कहा कि पंजाब के लोग जानना चाहते हैं कि पंजाब को कीचड से कौन और कैसे निकालेगा कॉंग्रेस पार्टी का रूड में क्या होगा उन्होंने ये भी कहा कि मुख्यमंतरी का चेहरे घोशित नहीं करने के जलते ही आम आदमी पार्टी का जो हाल 2017 में हुआ था व Sith अब कॉंग्रेस का होगा उस समय कॉंग्रेस ने कैप्टेन अमरिंदर सिंग को मुख्यमंत्री चहरा घोशित किया था और पार्टी को अब चाहिए कि 2022 के चुनाव के लिए भी मुख्यमंत्री का चहरा घोशित करें पंजाब विधान सभाचुनाव में कॉंग्रिस ने अपना सीम चेहरा घोशित नहीं करने का फैसला किया था सामोहिक नित्रत्व में पार्टी आने वाले विधान सभाचुनाव में उतरेगी कांग्रिस ने पिछला विधान सभाचनाव कैप्टेन अमरिंदर सिंग के नितरत्व में लाड़ा था लेकिन पार्टी इस बार किसी को अपना सीम चहरा घोशित नहीं करेगी कैप्टेन अमरिंदर सिंग खुद अपनी पार्टी पंजाब लोग कांग्रिस का गठन कर कांग्रिस को चुनौती देने की तैयारी में है